दोस्तों आपने बच्पन में या कभी ना कभी ये गोल गोल मसालेदार पोला तो जरूर खाया होगा लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन्हें फैक्टरी में किस तरह बनाया जाता है तो चलिए जानते हैं सबसे पहले मक्के के दानों को एक मशीन में डाला जाता है इसमें इन दानों को मोटा मोटा पीस लिया जाता है अब इसे एक दूसरी मशीन में डाला जाता है जो पानी के साथ मक्के को बारीक पीस कर इसे पोला का आकार देती है और लंबा लंबा पोला निकलता जाता है अब इसे एक दूसरी मशीन में डाला जाता है जहां पर इसके लंबे लंबे पीस काटे जाएंगे जब तक पोला की कटिंग हो रही है तब तक अगर आप भी महादेव के भक्त है तो आपको वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और कमेंट में हर हर महादेव लिख देना है अब इस पोला को एक बड़े रोलर में डाला जाता है जहां इसमें सभी मसाले अच्छी दरह से मिलाए जाते हैं इसके बाद इन्हें पैकेट में पैक करके बजार में बेचने के लिए भीज दिया जाता है